स्टूडेंट्स, आज हम डिस्पर्जन रिलेशन इन Bands के बारे में हम पढ़ेंगे। डिस्पर्जन रिलेशन होता है जो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होती है और उसका प्रोपोगेशन कांस्टेंट होता है, उसके बीच का जो रिलेशन होता है उसको डिस्पर्जन रिलेशन बताते हैं। क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होती है वो फंक्शन होता है वेव वेक्टर के का। सो इन दोनों के बीच का जो ग्राफ हम प्लॉट करेंगे और है ना, वो उसको रिलेट करेगा इन दोनों को, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोपोगेशन कांस्टेंट को, तो वो डिस्पर्जन रिलेशन बताएगा। सो फ्री इलेक्ट्रॉन का डिस्पर्जन रिलेशन हम पहले देखते हैं। तो सपोज मान लेते हैं इलेक्ट्रॉन है वो घूम रहा है, फ्री है, किसी क्रिस्टल में घूम रहा है, तो उसका वन डायमेंशन जो मोशन है उसको श्रोडिंगर समी श्रोडिंगर का जो समीकरण है, श्रोडिंगर इक्वेशन है, तो श्रोडिंगर के इक्वेशन के द्वारा से उसको हम बता सकते हैं। तो श्रोडिंगर के इक्वेशन क्वांटम मैकेनिक्स में श्रोडिंगर इक्वेशन है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन वन डायमेंशन उसमें मूव कर रहा है उसको इस तरीके से बताते हैं, डी स्क्वायर साई। साई इसमें क्या है, साई है हर एक इलेक्ट्रॉन का वेव फंक्शन। कोई भी पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन है उसका पर्टिकुलर वेव फंक्शन है को साई से उसको बताया जाता है। Two M E upon H cut square. तो ये है one dimensional wave motion in Schrodinger equation में d square psi x by d x square plus two m E upon h cut square psi of x is equal to zero. इसको किस तरीके से लिखते हैं, इसको इस तरीके से लिखा जाता है d square psi of x d x square plus k square psi of x is equal to zero. इसको इस तरीके से, तो ये जो टर्म है ये वाली, इसको हमने क्या ले लिया है, के स्क्वायर ले लिया है, के स्क्वायर इसको कंसिडर कर लिया है। तो इसमें के जो है, के है उसको two M E upon h cut square, यानी k square is equal to two M E upon h cut square, तो k is equal to under root two M E upon h cut square. और एनर्जी ई, जो एनर्जी ई है इसमें वो क्या हो सकती है, E is equal to h cut square k square upon two M. Energy जो है इलेक्ट्रॉन की is equal to h cut square k square upon two M. तो इसको क्या कहा जाता है, ये इक्वेशन को, इसको डिस्पर्जन रिलेशन कहा जाता है फ्री इलेक्ट्रॉन का क्रिस्टल में। अगर इसका आप ग्राफ प्लॉट करोगे तो ग्राफ प्लॉट करने पर एक्स एक्सिस में हम के ले लेते हैं, वाई एक्सिस में एनर्जी ले लेते हैं, तो इसका जब हम ग्राफ प्लॉट करेंगे तो हमें इस तरीके से पैराबोला कर्व हमें आ, मिलेगा, है ना। सो इसमें ये जो इक्वेशन है श्रोडिंगर इक्वेशन की, ये फ्री इलेक्ट्रॉन का मोशन बताती है क्रिस्टल में। तो इक्वेशन है तो उसका सॉल्यूशन ज़रूर होता है। तो सॉल्यूशन है साई ऑफ एक्स। कोई भी श्रोडिंगर इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन हम साई से बताते हैं। Psi of x is equal to e raise to i k x. जो वेव फंक्शन भी होता है इलेक्ट्रॉन का, तो यहाँ पर सी जो है, सी है एम्पलीट्यूड, वेव फंक्शन का एम्पलीट्यूड है। सी इसमें क्या है, वेव फंक्शन का एम्पलीट्यूड है। तो इसमें साई है, एक तो वेव फंक्शन बताता है, दूसरा जो साई है वो इलेक्ट्रॉन की होने की संभावना, इलेक्ट्रॉन के होने की संभावना यानी प्रोबेबिलिटी बताता है किस जगह पे। तो इलेक्ट्रॉन किस जगह पे है वो अगर हमें मालूम करना है तो वो हम साई ऑफ साई स्टार से मालूम करते हैं, ठीक है। तो उसका अगर हम ग्राफ बनाएंगे तो इलेक्ट्रॉन के होने की जो संभावना है वो हमें पता पड़ेगी। Psi of psi star is equal to c square. C क्या है, amplitude of wave function, wave function का एम्पलीट्यूड है। तो psi of, of psi star versus अगर एक्स का आप ग्राफ बनाओगे, एक्स इसमें है, पोजीशन है, है तो आपको इलेक्ट्रॉन किस जगह पे है वो आपको पता चलेगा। तो साई ऑफ साई स्टार इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन के होने की जो संभावना होती है किस जगह पे है, वो खाली साई है वो आपको नहीं बताएगा कि इलेक्ट्रॉन किस जगह पे है। लेकिन अगर आप साई ऑफ साई स्टार करोगे या साई का स्क्वायर आप करोगे, मॉडुलस ऑफ साई स्क्वायर बोलते हैं, ये क्या बताता है, इलेक्ट्रॉन के होने की संभावना बताता है, मतलब किस जगह पे इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इसको साई ऑफ साई स्टार को अगर हम पी ले लेते हैं, प्रोबेबिलिटी, पी यानी प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन के होने की संभावना, P is equal to psi of psi star. तो साई इसमें क्या है, साई है C e raise to i k x और साई स्टार है, ये साई स्टार जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, जैसे पार्टिकल होता है उसका एंटी पार्टिकल होता है, वैसे ही यहाँ पर साई है तो उसका साई स्टार लिया है, तो साई स्टार यानी माइनस आई के एक्स और ये सी स्टार हो जाएगा। तो इसको लिख सकते हैं, ये e raise to i k x, e raise to minus i k x cut हो जाएगा तो हमें मिलेगा c c star is equal to c square, जो हमने ये ग्राफ के द्वारा बताया है। तो सी स्क्वायर है ना, psi of psi star is nothing but the c square. तो इसका मतलब ये है कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन का मॉडल है क्रिस्टल में, वो आ, है ना वो आ, ये वाला तो वो इलेक्ट्रॉन की लेटाइस में या क्रिस्टल में इलेक्ट्रॉन की होने की संभावना किस जगह पे है उसको दिखाता है वो हम इस तरीके से ग्राफ प्लॉट करके मालूम कर सकते हैं। तो ये तो था फ्री इलेक्ट्रॉन के बारे में। अब डिस्पर्जन रिलेशन हम मालूम करते हैं इलेक्ट्रॉन है ना? इलेक्ट्रॉन जो क्रिस्टल में इलेक्ट्रॉन है उसका हम डिस्पर्जन रिलेशन मालूम करते हैं। तो यहाँ पर डिस्पर्जन रिलेशन ये तो था फ्री इलेक्ट्रॉन के बारे में, अब इलेक्ट्रॉन के उसमें मालूम करते हैं। तो जो क्रिस्टल्स होते हैं, क्रिस्टल, सॉलिड में क्रिस्टल जो शब्द होता है, उसका उसका मतलब ये होता है कि जो आयंस हैं क्रिस्टल के अंदर, वो पीरियोडिक उसमें है है ना, पीरियोडिक पीरियोडिक अरेंजमेंट में है। तो सॉलिड्स में जब हम क्रिस्टल का ज़िक्र करते हैं तो उस, उसका मतलब ये होता है जो आयंस हैं वो पीरियोडिक अरेंजमेंट में है। तो इस वजह से जब दो आयन आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो उनकी जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो कैसी होती है? जो पीरियोडिक पोटेंशियल एनर्जी है। पीरियोडिक पोटेंशियल एनर्जी के बारे में आपको बता चुकी हूँ। तो आयंस अगर है ना पीरियोडिक उसमें है क्रिस्टल में तो उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो पीरियोडिक पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होती है। तो suppose V X potential energy है क्रिस्टल के अंदर तो पीरियोडिक पोटेंशियल एनर्जी मैंने बताया था एक्स प्लस एन ए से उसको बताते हैं। V X plus N A से उसको बताया जाता है, जहाँ पर एन क्या है? एन इंटीजर है। एन इंटीजर है और ए इसमें क्या है? ए लेटाइस कांस्टेंट है। जो लेटाइस है उसका कांस्टेंट ए है, ये अलग अलग होता है, सिंपल क्यूबिक है, एफसीसी है, बीसीसी है, उसके लिए ए इसमें अलग अलग आपको मिलेगा। सो, तो इसमें आ, तो क्रिस्टल में इलेक्ट्रॉन्स के होने की संभावना वो भी क्या हो जाती है, पीरियोडिक हो जाती है। तो उसको हम कैसे बताएँगे, उसके लिए आ, हम वही सेम जो कंडीशन थी, कौन सा था, psi of psi star, psi of psi star है ना, वर्सेस एक्स, वर्सेस एक्स का अगर हम ग्राफ प्लॉट करेंगे तो क्रिस्टल है, क्रिस्टल में जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कि कैसी होती है, पीरियोडिक पोटेंशियल एनर्जी होती है लेटाइस उसके बराबर होती है। सो पीरियोडिक पीरियोडिसिटी है उसको इस तरीके से आ, बता सकते हैं। तो इसमें ये पॉइंट्स देखोगे आप, ये जो पॉइंट्स हैं ये क्या बताते हैं, ये मिनिमम पॉइंट्स को बताते हैं। सो यहाँ से ये है पोटेंशियल एनर्जी, ये it should be ये इस तरीके से मिनिमम। तो ये क्या है, ये मैं आपको समझाती हूँ। इसमें जहाँ पर भी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, जहाँ पर भी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, यानी इस जगह पे, इस जगह पे, इस जगह पे, इस जगह पे, ये जो डॉटेड लाइन है वो क्या है, मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी को बताता है। और ऊपर है वो इलेक्ट्रॉन के होने की संभावना, जैसे ये P मान लो, ये Q मान लो, ये R मान लो, ये मैक्सिमम क्या है, जहाँ पर आपको पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम मिलेगी तो वहाँ पर जो मैक्सिमम के पॉइंट है उसके पास P Q R जो जिसे बता रहे हैं वो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी बताई जाएगी इलेक्ट्रॉन की, यानी इलेक्ट्रॉन के होने की संभावना को पी क्यू आर है ना, उस तरीके से मैक्सी। तो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी जहाँ होगी वहाँ इलेक्ट्रॉन के होने की संभावना ज़्यादा होगी। तो इस तरीके से तो इसको आ, ये आप देखोगे it's like a Bloch Bloch जो थ्योरम है आ, है ना, वेव फंक्शन एसोसिएटेड, इसमें एक्स डायरेक्शन में अगर इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, जिसको हमने दिखाया है ये एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, तो ब्लॉच फंक्शन के हिसाब से इसका wave function psi of x is equal to क्या था, u of x e raise to i k x. तो इसमें u of x is equal to periodic, periodicity के लिए x plus N A, periodicity के लिए प्लस एन ए वाली टर्म भी इसमें आएगी। तो इसको ब्लॉच फंक्शन कहा जाता है। You of x इसमें क्या है, ब्लॉच फंक्शन इसको कहा जाता है। और इसमें जो है ना, तो u of x is equal to वो भी पीरियोडिक होगा, तो u of x plus N A. तो इसमें पीरियोडिक पोटेंशियल एनर्जी होने, क्रिस्टल में होने की वजह से इसका जो डिस्पर्जन रिलेशन है इलेक्ट्रॉन का, वो फ्री इलेक्ट्रॉन की कंपैरिजन में थोड़ा चेंज होगा, बदला हुआ होगा। तो डिस्पर्जन रिलेशन है इलेक्ट्रॉन का, उसको E of K is equal to E of A plus E of N plus two A cos K A. तो डिस्पर्जन रिलेशन है इलेक्ट्रॉन का फ्री इलेक्ट्रॉन की कंपैरिजन में इस तरीके से बताएंगे। ये है फ्री इलेक्ट्रॉन का dispersion, E of K is equal to E A plus E N plus two A cos A. तो इसमें ई ए है वो, वो है energy level of electron, electron का एनर्जी लेवल बैंड में। ई एन है जहाँ से वो डिस्प्लेस हुआ है, जिस एनर्जी लेवल से इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस हुआ है, आ, है ना, डिस्प्लेस कैसे हुआ है, आ, जो उसके आयंस थे उसके इंटरेक्शन के द्वारा, अन्वयिक क्रिया के द्वारा जब इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस हुआ है, वो एनर्जी लेवल ई एन है।
और ई ए है, वो एनर्जी लेवल है जहाँ से बैंड फॉर्म होगा और ए इसमें है ए क्या है इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी यानी संभावना है एक एटम से दूसरे एटम में जाने के लिए, है ना? एक एटम से दूसरे एटम में जाने के लिए जो इलेक्ट्रॉन की संभावना है उसको ए से हम बताएँगे, है ना? क्योंकि ओके तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स है, अगर एस इलेक्ट्रॉन्स है, जैसे बैंड होते हैं ना S P D F S P D F होते हैं तो इसमें अगर एस इलेक्ट्रॉन है सो इसमें अगर एस इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ मैं आपको लिख के बता देती हूँ। तो एस इलेक्ट्रॉन है तो उसका, उसको ए एस उसका जो एक्सचेंज इंटीग्रल है ए एस यानी इलेक्ट्रॉन्स की एक एटम से दूसरे एटम में जाने की संभावना। तो अगर एस इलेक्ट्रॉन्स के लिए A S less than zero है और पी इलेक्ट्रॉन के लिए ग्रेटर देन ज़ीरो है तो इसमें एक चीज़ और है, अगर ये जितना ज़्यादा होगा, ये ए क्या है, एक्सचेंज इंटीग्रल है इलेक्ट्रॉन्स की एक एटम से दूसरे एटम में जाने की संभावना को एक्सचेंज इंटीग्रल कहते हैं। ये जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स का नेबरिंग एटम के साथ एक्सचेंज उतना ही ज़्यादा होगा, है ना। तो इसमें एस बैंड के लिए जो डिस्पर्जन रिलेशन है ई एक्स ऑफ के है ना, ए एस अगर छोटा है ज़ीरो से तो वो उसको इस तरीके से बताएँगे E S prime minus two A S cos K A और पी के लिए हो जाएगा E P K is equal to E P prime plus two A P cos K A, क्योंकि इसमें अगर ए पी क्या है ग्रेटर देन ज़ीरो है तो प्लस आएगा और ये लेस देन ज़ीरो है तो यहाँ पर माइनस आएगा। तो यहाँ पर ई एस प्राइम क्या है, ई एस प्राइम यहाँ लिख देते हैं, वो है E A S plus E N S है ना, E A S plus E N S. और ई पी प्राइम है, E P prime is equal to E A P plus E N P, E A P plus E N. तो ई ए, ई ए एस यानी एस, एस लेवल का एनर्जी लेवल जो बैंड बना रहा है, और ई एन है S level, E N S है एस लेवल का एनर्जी लेवल जो डिस्प्लेस हो रहा है ना, इंटरेक्शन जब वो आयन से इंटरेक्ट कर रहा है तो जब वो डिस्प्लेस हो रहा है एनर्जी लेवल तो वो ई एन एस है, जो पीछे जो जैसे मैंने बताया था इसी तरीके से ई ए पी और ई एन पी है, ठीक है। इसमें अगर इनका डिस्पर्सिव कर्व बनाओगे तो आपको इस तरीके से मिलेगा ई एस और ई पी के लिए।
वो आपको ऐसे मिलेगा। ये ऊपर वाला है ईपी के लिए है और नीचे वाला है वो किसके लिए है? ईएस के लिए है। और इनके Bands को इस तरीके से लाइंस के द्वारा आप शो कर सकते हो। तो ये है कंडक्शन बैंड बता बता सकते हैं, इसको कंडक्शन बैंड बोल सकते हैं। ये वैलेंस बैंड है, del E S valence band. So जो रीजन अगर माइनस इसमें ये के है, क्योंकि डिस्पर्जन है तो के और ई के के बीच का रिलेशन है वो डिस्पर्जन रिलेशन बताएगा। सो, इसमें अगर जो रीजन है वो माइनस पाई बाई ए, जो के है वो minus pi by A to plus pi by A है, तो ये कौन सा रीजन होता है? First Brillouin zone, first Brillouin zone होता है। तो इसमें जो फ़र्स्ट ब्रिलियन जोन में जो एस बैंड है वो वेरी कर रहा है E S prime minus two A S, E S prime minus, यहाँ पर आप देखोगे E S prime minus two A S to E S plus two A S, E S prime minus two A S to E S prime plus two A S के बीच में जो बैंड है वो वेरी कर रहा है। इसी तरीके से जो पी पी बैंड है, यहाँ पर ये जो पी बैंड है ये ई पी मिनिमम है, ये ई पी मैक्सिमम है, तो इसमें भी ऐसे ही है, E E P prime plus two A P to E P prime minus two A P में आ, कि उसमें वेरी कर रहा है। ये ई एस मैक्सिमम है, ये ई एस प्राइम मिनिमम है, ठीक है, इस तरीके से। सो, इनकी जो बैंडविड्थ होगी पी की वो किसके बराबर होगी? ए और एस और पी की four A S, four A S जो एनर्जी होगी फोर ए एस और फोर ए पी। सो इसमें अगर region minus pi by A to pi by A के बीच में है तो ये कौन सा रीजन होगा? फ़र्स्ट ब्रिलियन जोन होगा। और इसमें जो बैंडविड्थ होगी फ़र्स्ट ब्रिलियन जोन में वो होगी टू पाई बाई ए, वो कितनी होगी? टू पाई बाई ए। इसी तरीके से सेकंड ब्रिलियन जोन के लिए भी फाइंड कर सकते हैं। सेकंड ब्रिलियन जोन का जो रीजन है two pi by A to pi by A के बीच में है, है ना, और पाई बाई ए ये सेकेंड ब्रिलियन जोन है K to two pi by A. तो इस जोन के ये जो जोन होगा इसके बीच में लाई होगा। इसी तरीके से सेकेंड ब्रिलियन जोन की एनर्जी भी हम फाइंड कर सकते हैं।